eduseeker में आपका स्वागत है। हमने अपनी पिछली क्विक revision की वीडियो में ऑल पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज को कवर किया था और इस क्विक revision वीडियो में हम Western Political Thought के सभी थिंकर्स को कवर करने की कोशिश करेंगे और मेरी कोशिश यही रहेगी कि इन सभी थिंकर्स के आइडियाज़ को 35 मिनट्स के अंदर आपको खत्म करके दूं। अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसी ही क्विक revision और आपके लिए बनाता जाऊं तो आप इस वीडियो को जरूर लाइक करना ताकि मुझे पता चल जाए कि आपको ऐसी वीडियोस पसंद आ रही है। इस वीडियो को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैंने कुछ क्वेश्चन इस वीडियो में छुपा दिए हैं। आपने उस क्वेश्चन को देखना है और उनके आंसर करने हैं। जो भी सभी उन क्वेश्चन के आंसर कमेंट में देगा, सबसे पहले करेगा, उसको हमारी all India online test series की फ्री एनरोलमेंट दी जाएगी, जिसमें हमने यूजीसी नेट के यूनिट वाइज टेन टेस्ट को कवर कर रखा है। और इसी के साथ हमारी Western Political Thought की एक क्रैश कोर्स सीरीज है चैनल पर, वो वीडियोस भी आप देख सकते हैं और उसके नोट्स आप परचेज कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जो आपकी बेसिक प्रेपरेशन के लिए और revision के लिए बहुत काम आएंगे। सबसे पहले बात करते हैं कन्फ्यूशियस की, जिन्हें कोंग फूजी या मास्टर कोंग के नाम से भी जाना जाता है और चाइना के फर्स्ट टीचर होने का इन्हें खिताब प्राप्त है। रू स्कूल ऑफ चाइनीज थॉट इन्होंने ही फाउंड किया था। ये पांच कांस्टेंट वर्च्यू की बात करते हैं, यानी ऐसी पांच क्वालिटीज जो ह्यूमन बीइंग में होनी चाहिए। सबसे पहले वर्च्यू आती है बेनेवलेंस। इसका मतलब ये है कि आप दूसरों की भलाई या वेलबींग के बारे में सोचते हो। दूसरी वर्च्यू आती है प्रोप्राइटी। इसका मतलब है आप दूसरों को रिस्पेक्ट देते हो, खासकर अपने एल्डर्स को, टीचर को, पेरेंट्स को रिस्पेक्ट देते हो। तीसरी है जस्टिस और राइटियसनेस, जिसमें आप जो है अपने बायस को दूर रखकर सही का साथ देते हो। चौथी है नॉलेज या विजडम, और पांचवी है इंटीग्रिटी, जिसमें आपके जो थॉट्स और आपके जो एक्शन है वो मैच करते हैं। मतलब आप जो कहते हो, जो सोचते हो, उसको ही करते हो। आपके एक्शन और डीड जो है वो मैच करते हैं, वो इंटीग्रिटी में आते हैं। जो ब्रैकेट में मैंने रेन, ली, यी ऐसे शब्द लिख रखे हैं, ये चाइनीज लैंग्वेज के हैं और इन वर्ड्स के बारे में भी आपने जो है ध्यान रखना है। कन्फ्यूशियस विजडम को अचीव करने के लिए तीन जो है वेज बताते हैं। एक है रिफ्लेक्शन, जिसमें आप दूसरों को विजडम देते हो, जो नॉबलेस्ट वे है। और दूसरा है इमिटेट, दूसरों की विजडम को आप कॉपी करते हो, जो सबसे एक आसान वे है। और तीसरा है अपने एक्सपीरियंस से जब आप विजडम को गेन करते हो, सीखते हो, जो सबसे बिटरेस्ट वे है, एक डिफिकल्ट वे है विजडम को अचीव करने का। इनके मेन वर्क लुन्यो और एनालेक्ट्स में प्रिजर्व किए गए हैं। ये कलेक्शन ऑफ टीचिंग्स है, इनके जो शिष्य थे उन्होंने उसमें प्रिजर्व कर रखा है। अब बात करते हैं हम Plato की। Plato को फाउंडर माना जाता है वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी का और इन्हें फादर ऑफ आइडियलिज्म कहा जाता है। ये एक ऐसे थिंकर है जिन्होंने सबसे पहले डायलेक्टिक मेथड को यूज़ किया था। यहाँ पर डायलेक्टिक मेथड का मतलब है डायलॉग के थ्रू जो है संवाद रचाना, उसके थ्रू जो है फिलॉसफी को, कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ को समझने की कोशिश करना। ये Plato ने शुरुआत की थी। Plato को एक स्टेटिस्ट थिंकर कहा जाता है, जिसका मीनिंग है कि स्टेट को ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं, इंडिविजुअल को नहीं देते, इसलिए ये स्टेट को एंड मानते हैं, इंडिविजुअल को मीन्स। इसका मतलब है स्टेट के इंटरेस्ट को अचीव करने के लिए इंडिविजुअल को यूज़ किया जा सकता है। इंडिविजुअल के इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, स्टेट के इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है।
अपनी फेमस वर्क रिपब्लिक बुक में ये अपने आइडियल स्टेट का आइडिया देते हैं, जिसको काफ़ी लोग यूटोपियन आइडिया मानते हैं कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, जिसमें ये कहते हैं ये मोनार्की को फेवर करते हैं और चाहते हैं कि फिलोसफर किंग जो है वो रूल करेगा ऐसे रूल में। Plato एथिक्स का वर्च्यू बेस्ड कंसेप्शन देते हैं। इसका मतलब ये है कि Plato मानते हैं कि हैप्पीनेस जो है वो सबसे बड़ा मॉरल थॉट है इंडिविजुअल की लाइफ में। हैप्पीनेस जो है एक हाईएस्ट एम है, हर एक इंडिविजुअल जो है हैप्पीनेस को अचीव करना चाहता है और इसको अटेन करने के लिए ह्यूमन बीइंग को वर्च्यूज चाहिए, कुछ ऐसी क्वालिटीज़ चाहिए जिसके जरिए वो हैप्पीनेस को अटेन कर सकेगा। Plato के अगर जस्टिस के आइडिया को कंक्लूड करें तो वो बात कर रहे थे कि जस्टिस का मतलब ये है कि one man one work one class one duty. इसका मतलब ये है कि एक क्लास जैसे कि ट्रेडिंग क्लास होगी उसका काम है बिजनेस में इन्वॉल्व होना, या फिर वॉरियर क्लास होगी उसका काम है लोगों को प्रोटेक्ट करना। तो ये जो डिवीजन ऑफ वर्क है सोसाइटी में, यही जस्टिस है, और एक दूसरे के काम में दखल अंदाजी ना देना, ये जस्टिस है। तो Plato इस तरह की जस्टिस के आइडिया में बिलीव करते थे। अब आपके लिए ये क्वेश्चन रहा कि जस्टिस के आइडिया को एक्सप्लोर करने के लिए Plato कुछ स्कॉलर्स के साथ डायलॉग करते हैं, अपने टाइम के कंटेम्प्रेरी स्कॉलर के साथ डायलॉग करते हैं। उन स्कॉलर के नाम क्या है वो आपने बताने हैं कमेंट करके। Plato का एक कंट्रोवर्शियल आइडिया है communism of wives and property. इसमें वो चाहते हैं कि जो रूलिंग क्लासेस है यानी फिलोसफर किंग या वॉरियर क्लास है, उनके लिए Plato चाहते हैं प्राइवेट प्रॉपर्टी भी ना हो, प्राइवेट फैमिली भी ना हो, क्योंकि प्राइवेट फैमिली और प्राइवेट प्रॉपर्टी Plato मानते थे दो ऐसी चीज़ें हैं ह्यूमन बीइंग की लाइफ में जो उसको करप्ट बनाते हैं, फेवरेटिज्म को प्रमोट करते हैं, नेपोटिज्म को प्रमोट करते हैं, इसीलिए इन दोनों चीज़ों को वो अबॉलिश करना चाहते थे। Plato एक स्कूल फाउंड करते हैं जिसका नाम रखते हैं अकेडमी, और ये एलेगरी ऑफ केव्स इनकी थ्योरी काफ़ी फेमस है, जिसमें ये कहते हैं कि ह्यूमन जो है वो जो देख रहा है, जो सुन रहा है, वो हमेशा ट्रू नॉलेज नहीं होती। जो परसेप्शन के बेस पर नॉलेज गेन कर रहा है वो हमेशा ठीक नहीं होती है। नॉलेज को सही तरीका गेन करने का है फिलोसफिकल रीजनिंग। जब आप ज़्यादा सोचते हो, उस पर विचार करते हो, यही नॉलेज को गेन करने का एक सही मेथड है। Plato के मेन वर्क है the Republic, Statesman and the Laws. लेकिन यही तीन वर्क जो है वो काफ़ी नहीं है, आपको और भी वर्क पर ध्यान रखना होगा, जैसे सोक्रेटिक डायलॉग्स है, अपॉलोजी, क्रीटो, ऐसे डायलॉग्स को देखना होगा। कुछ और अदर वर्क्स है, सिम्पोजियम, फेलिबस, इनको भी एक बार ध्यान से देखना होगा, ये भी पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं Aristotle की, जिन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल साइंस कहा जाता है। ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने वेस्टर्न फिलोसफी में लॉजिक और साइंटिफिक थिंकिंग को प्रमोट किया था। Plato की तरह इन्होंने भी अपना एक स्कूल फाउंड किया था जिसका इन्होंने नाम रखा था लिसियम। और अगर इनके स्टेट की आइडिया की बात करें, ये मानते थे कि स्टेट एक नेचुरल इंस्टीट्यूशन है। नेचुरल होने का मतलब ये है कि ये मैन मेड नहीं है, फैमिली और इंडिविजुअल से पहले आती है स्टेट। स्टेट इतनी बड़ी होनी चाहिए ताकि सेल्फ सफिशेंसी को गारंटी कर सके, अपने आप को सर्वाइव कर सके, अपने लोगों को जो है वो प्रोटेक्ट कर सके, और इतनी स्मॉल होनी चाहिए कि गुड गवर्नमेंट को वहाँ पर इंश्योर कर सके। मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा स्मॉल भी नहीं होनी चाहिए। ये स्टेट को हाईएस्ट ह्यूमन एसोसिएशन मानते हैं।
और ये best practicable form of government मानते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट को, जिसको ये पॉलिटी कहते हैं, जो मिडिल क्लास के द्वारा रूल की जाएगी। अब आपके लिए ये सवाल रहा कि ये बेस्ट आइडियल स्टेट किसे मानते थे, मतलब थ्योरी में ये किस स्टेट को बेस्ट मानते थे। प्रैक्टिकेबल तो मैंने बता दिया, आप बताइए ये बेस्ट आइडियल स्टेट थ्योरी में किसको मानते थे। ये स्लेवरी सिस्टम को डिफेंड करते हैं, दो तरह के स्लेव्स के बारे में बात करते हैं। एक होते हैं कन्वेंशनल, जिनको इंसान खुद स्लेव बनाते हैं, जैसे कि प्रिजनर ऑफ वार। एक होते हैं नेचुरल, जो बाय बर्थ ही उनमें रैशनैलिटी की, रीजनिंग की कमी होती है और उन्हें स्लेव बनना पड़ता है। ये सिटीजनशिप उन लोगों को नहीं देना चाहते थे जिनके पास टाइम ना हो, वक्त ना हो और जिनके पास काबिलियत ना हो पॉलिटिकल अफेयर्स में पार्टिसिपेट करने की। सो ये slaves, old, young, women and working class member को सिटीजनशिप नहीं देना चाहते थे। इनका फेमस एक थ्योरी है जिसे फोर कॉजेस की थ्योरी कहते हैं। ये मानते हैं कि किसी भी ऑब्जेक्ट में चेंज आने के चार कॉजेस होते हैं और ये बात करते हैं मटेरियल कॉज की, फॉर्मल कॉज की, एफिशिएंट कॉज की एंड द फाइनल कॉज। ये चार कॉजेस की बात करते हैं। इनके मेन वर्क से politics, Nicomachean ethics, constitution of Athens और यूडीमियन एथिक्स। अब हम बात करते हैं मैकियावेली की। ये मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी के फादर माने जाते हैं। ये सबसे पहले एक ऐसे थिंकर थे जिन्होंने पॉलिटिक्स को एथिक्स से सेपरेट किया था, यानी पॉलिटिक्स को मोरालिटी से सेपरेट किया था। ह्यूमन नेचर को ये काफ़ी नेगेटिवली लेते हैं। ये मानते हैं इंडिविजुअल जो है काफ़ी विकट होते हैं, चालाक होते हैं, सेल्फिश होते हैं, ईगोइस्टिक होते हैं। और यहाँ तक भी ये कहते हैं, इनका एक कोट है कि अगर कोई इंडिविजुअल के फादर का मर्डर कर दे तो ये वो भूल सकता है, लेकिन कोई इसकी प्रॉपर्टी को हथिया ले ये कभी भी नहीं भूल सकता। तो इसका मतलब उसके लिए प्रॉपर्टी जो है अपने पिता से भी ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं कि इंडिविजुअल को किस हद तक ये जो है नेगेटिवली लेते हैं। तो ये मानते हैं एंड जस्टिफाइज द मीन्स। इसका मतलब है एंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एंड को यानी अपने गोल को जो है अचीव करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके लिए आप किसी भी तरह के मीन्स को यूज़ करते हो तो वो सब कुछ ठीक है। सो इसीलिए ये कहते हैं कि प्रिंस का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो है यूनिटी और इंटीग्रिटी बनाए रखना स्टेट में। ये मेन ऑब्जेक्टिव है, ये एंड है। और इस एंड को अचीव करने के लिए प्रिंस चाहे कुछ भी करे, मर्डर करे, किलिंग करे, डाका डाले, ठीक है, चोरी करे, ये सब कुछ जो है वैलिड हो जाएगा अगर वो अपने स्टेट में यूनिटी और इंटीग्रिटी बनाए रखता है। ये मानते हैं प्रिंस के पास दोनों क्वालिटीज़ होनी चाहिए, शेर की तरह बहादुर होना चाहिए, ठीक है, फोक्स की तरह जो है चालाक होना चाहिए। इनका एक फेमस आइडिया वो है ये डबल स्टैंडर्ड ऑफ मोरालिटी की बात करते हैं। ये कहते हैं कि प्राइवेट स्फेयर में जो मोरालिटी होती है जिसमें आप किसी के साथ बुरा नहीं करते हो, अच्छे रहते हो, ये प्राइवेट स्फेयर के लिए ऐसी चीज़ें ठीक है जो क्रिश्चियन एथिक्स है, क्रिश्चियन मोरालिटी की बात करते हैं, ये ऐसी चीज़ें ठीक है। लेकिन जब पब्लिक स्फेयर में आप जाते हो तो वहाँ पर मोरालिटी काम नहीं करती है। तब आपको जो है अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना होगा और तब आपने नैतिकता के आइडिया को फॉलो नहीं करना। इसका मतलब ये है कि अगर आप तब चोरी भी करते हो, किसी की किलिंग भी करते हो, ये सब कुछ ठीक है। तो इस तरह से ये डबल स्टैंडर्ड ऑफ मोरालिटी की बात करते हैं और ये मानते हैं रिपब्लिक गवर्नमेंट जो है बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। अगर इनके मेन works की बात करें उसमें art of war, history of Florence, discourses on Livy, the Prince जैसी बुक्स जो है इनकी आ जाती है। अब हम बात करते हैं थॉमस Hobbes की। इन्होंने अपने टाइम पर सिविल वॉर को देखा है, ठीक है, और इसके लिए वो कहते भी हैं कि fear and I was born twins. इसका मतलब है डर और मैं जो है दोनों साथ में ही पैदा हुए थे। क्योंकि इन्होंने सिविल वॉर जैसी सिचुएशन को देखा है तो इन्होंने ह्यूमन नेचर को भी वैसे ही बताया। ये मानते हैं कि इंडिविजुअल जो है वो एक डिज़ायर सीकिंग क्रिएचर है, जिसमें वो प्लेजर को गेन करना चाहते हैं और पेन को अवॉइड करना चाहते हैं। ऐसे इंडिविजुअल जो है वो हमेशा पावर के लिए भागते रहते हैं। पावर की उनकी जो भूख है वो कभी भी ख़त्म नहीं होती, और अगर ख़त्म भी होती है वो तब होती है जब उनकी डेथ होती है। और इसी पावर की भूख की वजह से ऐसा लगता है, Hobbes कहते हैं, जैसे कि सब में एक दूसरे के अगेंस्ट जो है वार शेड रखी है। अगर इनके स्टेट ऑफ नेचर की बात करें तो ये स्टेट ऑफ नेचर उसे मानते हैं जो एक स्टेट बनने से पहले की प्री कंडीशन है, या फिर कोई पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ पूरी तरह से फेल हो जाती है तब की सिचुएशन को स्टेट ऑफ नेचर कहते हैं, जहां पर कोई भी लॉ एंड ऑर्डर जैसी चीज़ें काम नहीं करती है। तो ऐसे स्टेट ऑफ नेचर में ये कहते हैं कोई लॉ नहीं है, कोई जस्टिस नहीं है, कोई भी राइट एंड रॉन्ग का आइडिया नहीं, कोई किसी को मार सकता है, लूट सकता है, कुछ भी कर सकता है। सो ऐसे स्टेट ऑफ नेचर में जो इंसान की जो लाइफ है वो solitary, poor, nasty, brutish, short बन जाती है। ये कोट है उनका। इस तरह की सिचुएशन से बाहर आने के लिए इंडिविजुअल क्या करते हैं, वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। सोशल कॉन्ट्रैक्ट में क्या होता है, अपनी जो भी राइट्स है, जो भी पावर है, वो सरेंडर कर देते हैं तीसरी पार्टी को, जिसमें स्टेट क्रिएट होती है। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये इंडिविजुअल में होता है, तीसरी पार्टी के साथ नहीं होता। जब इंडिविजुअल में कॉन्ट्रैक्ट होता है उसका प्रोडक्ट जो है, उसका जो रिजल्ट है वो स्टेट निकल कर आती है। तो इस तरह की स्टेट के पास Hobbes मानते हैं अनडिवाइडेड अनलिमिटेड पावर होगी, जिसको चैलेंज नहीं किया जा सकता इंडिविजुअल के द्वारा। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा ये परपेचुअल होगा, लगातार चलता रहेगा, इरिवोकेबल होगा, यानी इसे कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसको ख़त्म करने का मतलब होगा वापस स्टेट ऑफ नेचर में चले जाना। अगर इनके मेन works की बात करें तो उसमें कुछ लैटिन बुक्स भी आती हैं, जैसे दी कॉर्परी, द सिवी, फिर एलिमेंट्स ऑफ लॉ, लिवाइथन इनकी सबसे फेमस है, और देन बेहमोथ। अब हम बात करते हैं John Locke के बारे में। John Locke को फादर ऑफ लिबरलिज्म भी कहा जाता है और ये ग्लोरियस रेवोल्यूशन का टाइम इन्होंने अपनी लाइफ में देखा है, जो काफ़ी एक स्टेबल टाइम है, पीसफुल टाइम है, सिविल वॉर जैसी सिचुएशन नहीं है जो Hobbes ने देखी थी। तो स्टेट ऑफ नेचर की अगर बात करें तो John Locke उसमें मानते हैं कि स्टेट ऑफ नेचर में एक परफेक्ट और कंप्लीट लिबर्टी इंडिविजुअल्स को मिलती है, जिसमें कोई भी एक दूसरे में इंटरफेरेंस नहीं करता, यानी ये स्टेट ऑफ नेचर को काफ़ी पॉजिटिवली लेते हैं। ऐसा स्टेट ऑफ नेचर नहीं है जैसे Hobbes बता रहे हैं कि कोई भी किसी को मार सकता है, किलिंग हो रही है, मर्डर हो रहे हैं, लूट सकते हैं, डाके डाल रहे हैं।
ये ऐसा स्टेट ऑफ नेचर नहीं है। इनका स्टेट ऑफ नेचर जो है प्री पॉलिटिकल है, प्री सोशल नहीं है। प्री पॉलिटिकल का मतलब ये है इंडिविजुअल के पास पॉलिटिकल अथॉरिटी नहीं थी, इसलिए ये प्री पॉलिटिकल है। लेकिन इंडिविजुअल जो थे वो सोशल थे, एक दूसरे के साथ मिलते थे, कई चीज़ों पर कोऑपरेट कर रहे हैं, इसलिए ये state of nature John Locke कहते हैं प्री पॉलिटिकल है, प्री सोशल नहीं है। लेकिन अगर सब कुछ स्टेट ऑफ नेचर के साथ इतना सही था तो उसमें प्रॉब्लम क्या थी? John Locke कहते हैं उसमें तीन प्रॉब्लम थी। एक, कोई लॉ नहीं था इस्टेब्लिश, कोई उसको इम्प्लीमेंट करने वाला नहीं है, कोई उसको जज करने वाला नहीं है, यानी एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी तीनों ही इंस्टीट्यूशन जो है स्टेट ऑफ नेचर में नहीं है। इसलिए इस प्रॉब्लम से बाहर आने के लिए इंडिविजुअल जो है कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, और कॉन्ट्रैक्ट करने में क्या कहते हैं, अपने कुछ जो राइट्स हैं वो गवर्नमेंट को दे देते हैं, वो स्टेट को दे देते हैं, ताकि अपने जो मेन तीन नेचुरल राइट्स है, right to life, liberty and property, उसको वो एंजॉय कर सके। तो गवर्नमेंट का एक ही काम है, ये तीनों राइट को किसी भी हालत में प्रोटेक्ट करना, इसकी वॉयलेशन ना होने देना। जब हम John Locke से ये सवाल करेंगे कि हमारे एंसेस्टर ने ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो अब हमें इस कॉन्ट्रैक्ट को मानने की क्या ज़रूरत है, हम नहीं मानते किसी गवर्नमेंट को, हम नहीं मानते स्टेट को। तो John Locke इसी चीज़ को समझाते हैं कि आपने भी टैसिट कॉन्सेंट दे रखा है। जब भी आप स्टेट के किसी रोड्स को, हाईवेज को, इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज़ करते हो जो स्टेट की डोमिनियन में आता है, स्टेट की टेरिटरी में आता है, तो इसका मतलब है आपको स्टेट के द्वारा बनाए गए लॉ को जो है वो फॉलो करना पड़ेगा। इसी को वो टैसिट कॉन्सेंट कहते हैं। अब आपके लिए यह सवाल रहा, John Locke ने दो तरह के कंसेंट की बात की है। एक मैंने बता दिया टैसिट कंसेंट और दूसरे कंसेंट का नाम क्या था वो कमेंट करके आप बताएंगे। इसी के साथ John Locke एक और बात करते हैं कि अगर गवर्नमेंट फेल हो जाती है, पूरी तरह से सही तरीके से काम नहीं करती, इसका मतलब है right to life, liberty and property को सही तरीके से प्रोटेक्ट नहीं करती, तो लोग जो है वो अपनी गवर्नमेंट के अगेंस्ट रिवोल्ट कर सकते हैं, रेवोल्यूशन कर सकते हैं। इनके जो मेन works है वो है letter on toleration, two treatise on government. ज़्यादा इनके जो works हैं उसमें टॉलरेशन वर्ड आएगा, second letter on toleration, third letter on toleration, fourth letter on toleration. So इस तरह से आप इनके मेन वर्क जो है ध्यान से याद कर लेना। नेक्स्ट हम बात करते हैं Rousseau की। ये फ्रेंच रेवोल्यूशन के स्पिरिचुअल फादर माने जाते हैं और ये मानते हैं कि thinking man is a depraved animal, मतलब जो आदमी ज़्यादा सोचता है वो एक भ्रष्ट जानवर की तरह बन जाता है। इसका मतलब सिंपल है कि वो इंटेलिजेंस के अगेंस्ट है, वो साइंस के अगेंस्ट है, वो रीजनिंग के अगेंस्ट है। वो विश्वास करते थे उन इंसानों में जो ज़्यादा चालाकी नहीं करते, ज़्यादा सोचते नहीं है, भोले भाले किस्म के जो इंसान है जो सादगी में विश्वास करते हैं, वो वैसे ह्यूमंस में ज़्यादा विश्वास रखते हैं। Rousseau अपने स्टेट ऑफ नेचर को एक्सप्लेन करते हुए कहते हैं कि स्टेट ऑफ नेचर में इंडिविजुअल जो थे वो गाइड होते थे इंस्टिंक्ट के द्वारा, रीज़न के द्वारा नहीं, वो ज़्यादा सोचते नहीं थे। तो यहाँ पर ह्यूमन बींग्स नोबल सेवेज थे, भोले भाले इंसान थे, फ्री थे, हेल्दी थे, ईमानदार थे, बड़ी अच्छी ज़िंदगी जो है स्टेट ऑफ नेचर में व्यतीत करते हैं। एक ऐसी ज़िंदगी यहाँ पर वो व्यतीत करते हैं जिसमें सादगी भरा जीवन है, आनंदमय जीवन जो है वो व्यतीत करते हैं स्टेट ऑफ नेचर में। लेकिन जैसे जैसे टाइम पास होता जाता है ह्यूमैनिटी में कई तरह के चेंजेस हमें दिखाई देते हैं। सबसे पहले उसमें आता है प्राइवेट प्रॉपर्टी की इन्वेंशन, जिसमें वो ये कहते हैं कि ये मेरी प्रॉपर्टी है, वो तेरी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो यहाँ से जब शुरुआत होती है प्राइवेट प्रॉपर्टी की, तो ह्यूमन बीइंग में लालच आता है, कंपटीशन आता है, इनइक्वालिटी आती है, तो उसका जो सादगी वाला नेचर है वो बिल्कुल यहाँ पर आकर ख़त्म हो जाता है। अब इंडिविजुअल जो है वो फ्री एंड इक्वल वाली सिचुएशन वापस चाहते हैं, तो इसके लिए उन्हें क्या करना पड़ेगा, उनको अपने राइट्स को जो है वो सरेंडर करना होगा पूरी कम्युनिटी को। और ये जो कंडीशन है ये सबको फॉलो करनी होगी, अगर सब फॉलो करेंगे तभी ही वापस इक्वालिटी की जो सिचुएशन आएगी। तो अपने राइट्स को, अपनी विल को जब वो कम्युनिटी को सरेंडर कर देंगे तभी इक्वालिटी की सिचुएशन आएगी। इसी चीज़ को Rousseau जो है जनरल विल का नाम देते हैं। जनरल विल एक ऐसी कलेक्टिव विल है जो हमेशा लोगों की या सोसाइटी की भलाई के बारे में सोचती है, उनकी वेलबींग के बारे में सोचती है। ये है जनरल विल. Rousseau अपने famous work discourse on inequality में दो तरह की इनइक्वालिटी की बात करते हैं। एक करते हैं मॉरल इनइक्वालिटी की, जिसमें वेल्थ, नोबिलिटी, पावर या मेरिट को लेकर इनइक्वालिटी की बात करते हैं। दूसरी करते हैं नेचुरल इनइक्वालिटी की, जो एज में डिफरेंसेस है, हेल्थ को लेकर कोई डिफरेंसेस है, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में किसी तरह के डिफरेंसेस है, ये नेचुरल इनइक्वालिटी है। इनके मेन works जो है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं Hegel की। ये फाउंडर ऑफ मॉडर्न आइडियलिज्म माने जाते हैं। डायलेक्टिकल स्कीम को ये है एक डेवलप करते हैं, जिसमें ये बताते हैं कि आइडियाज में दो तरह के एलिमेंट पाए जाते हैं, एक होता है थीसिस और दूसरा होता है एंटीथीसिस, और उन्हीं से जन्म लेता है एक और आइडिया जिसे वो कहते हैं सिंथेसिस, जो अपने आप में एक बढ़िया आइडिया, पहले से परफेक्ट आइडिया होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे फैमिली जो है वो थीसिस है, सिविल सोसाइटी एक एंटीथीसिस आइडिया है, और इन दोनों के आइडिया में जो कमियां हैं, ठीक है, उनके टकराव से जो निकल कर आएगा वो है स्टेट, जिसे वो सिंथेसिस कहते हैं, जो अपने आप में एक परफेक्ट आइडिया है। तो Hegel मानते हैं ह्यूमन हिस्ट्री जो है वो प्रोग्रेस की ओर जा रही है और जो ह्यूमन काइंड है वो इवेंचुअली एक परफेक्ट आइडिया को फॉलो कर रहा है। हम जो भी कुछ कर रहे हैं, जो भी हमारे समाज में हो रहा है, हम बेसिकली परफेक्ट आइडिया की ओर धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। स्टेट को ये बहुत इंपॉर्टेंट देते हैं, स्टेट को ये ऑर्गेनिज्म कहते हैं और ये मानते हैं कि स्टेट के पास हाईएस्ट राइट है इंडिविजुअल पर, और इंडिविजुअल की जो हाईएस्ट ड्यूटी है वो ये है कि वो स्टेट का मेंबर बना रहे। स्टेट को इतनी इंपॉर्टेंस देते हैं कि ये मानते हैं कि स्टेट जो है is a march of God on earth, मानो भगवान ही जो है वो धरती पर आगे हों, स्टेट को इतनी वैल्यू देते हैं। Hegel एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले स्टेट एंड सिविल सोसाइटी को डिफ्रेंशिएट किया था। सिविल सोसाइटी ये उसे कहते हैं जिसमें इंडिविजुअल अपने इंटरेस्ट को अच्छे से जो है डिफेंड कर सकता है, प्रमोट कर सकता है अकॉर्डिंग टू हिज एबिलिटीज़, जिसको वो मानते हैं ना फैमिली में अच्छी तरह से प्रमोट कर सकता है, प्रोटेक्ट कर सकता है और ना ही स्टेट में कर सकता है। सो ये इस तरह की सिविल सोसाइटी की बात करते हैं। अब आपके लिए ये क्वेश्चन ये रहा कि ये सिविल सोसाइटी को किस डोमेन का पार्ट मानते हैं, जैसे कि यूनिवर्सलिज्म, पर्टिकुलरिज्म, हार्मोनी, फ्रीडम, कुछ ऐसी चीज़ें, इनमें से किस चीज़ का जो, जो है पार्ट मानते हैं। इनके मेजर works जो है वो आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं वॉलस्टोनक्राफ्ट की। मैरी वॉलस्टोनक्राफ्ट को फाउंडिंग फेमिनिस्ट फिलोसफर माना जाता है और ये मानते हैं कि वुमेन में भी मैन की तरह रीज़न की एबिलिटी होती है, जिसके लिए ये मानते हैं कि जो नेचुरल राइट्स मैन को दिए जाते हैं गवर्नमेंट के द्वारा सोसाइटी में, ठीक है, वो विमेन को भी मिलने चाहिए। और ये मानते हैं कि वुमेन की पोजीशन को अगर हम उसके स्टेटस को और भी ज़्यादा बेटर बनाना चाहते हैं तो उसका एक ही तरीका है कि हम नेशनल एजुकेशन सिस्टम में एक रेडिकल चेंज लेकर आएँ, तभी जो है हम उसकी सिचुएशन में उनके स्टेटस को जो है बेटर बना सकते हैं। ये एक ग्रैंड कॉज बताते हैं फीमेल की वीकनेस का या उनकी डेप्रिविटी का सबसे बड़ा ये कारण ये बताते हैं कि मैन में जो चेस्टिटी की वांट है, इसका मतलब है कि वो प्योरिटी की जो उम्मीद रखते हैं विमेन से, यह सबसे बड़ा कारण है, जिसमें वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं, सेक्सुअल इंटरकोर्स पर उन पर रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं। तो ये जो प्योरिटी की डिमांड है मैन के द्वारा विमेन से, यह सबसे बड़ा कारण है उनकी वीकनेस का, ऐसा वो कहते थे। इनके मेन works हैं वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट थिंकर की बात करते हैं J.S. Mill की। J.S. Mill इंडिविजुअल राइट्स की बात करते हैं, प्रोग्रेसिव सोशल पॉलिसीज़ की बात करते हैं, यूटिलिटेरियनिज्म की बात करते हैं और इनके जो आइडियाज़ हैं उन्हें हार्ट ऑफ लिबरलिज्म भी कहा जाता है, क्योंकि इनके आइडियाज़ ब्रिज की तरह काम करते हैं नेगेटिव लिबर्टी और पॉजिटिव लिबर्टी के बीच में, या लेसे फेयर स्टेट में या वेलफेयर स्टेट के बीच में उनके आइडियाज़ जो है ब्रिज की तरह काम करते हैं। ये जाने जाते हैं अपने हार्म प्रिंसिपल को इंट्रोड्यूस करने के लिए। तो अपने फ्रीडम के आइडिया को ये कुछ इस तरह से बताते हैं कि दो तरह की फ्रीडम होती है, सेल्फ रिगार्डिंग और अदर रिगार्डिंग। सेल्फ रिगार्डिंग में आपको अनरिस्ट्रिक्टेड फ्रीडम मिल रखी है कि वो चीज़ें, वो एक्शन जिसमें आप दूसरों को हार्म नहीं पहुंचाते हो, वो है सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन, तो उसमें आपको पूरी फ्रीडम है। और दूसरी फ्रीडम है अदर रिगार्डिंग फ्रीडम, मतलब वो फ्रीडम जहां पर आप दूसरों को नुकसान पहुंचा सकते हो। तो ऐसी फ्रीडम में आप पर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएंगी, लिमिटेशंस लगाई जाएंगी। J.S. Mill के लिए आइडल टाइप ऑफ गवर्नमेंट जो है वो डेमोक्रेटिक और रिप्रेजेंटेटिव दोनों ही है। वो मानते थे कि जो एजुकेटेड लोग हैं उनको जो है प्लूरल वोट्स मिलनी चाहिए, यानी उन्हें ज़्यादा वोट्स मिलनी चाहिए, और जो अनएजुकेटेड है उनको सिंगल वोट मिलनी चाहिए। यानी ये वन मैन वन वोट के आइडिया में बिलीव नहीं करते थे, जो ज़्यादा एडुकेट है उसको ज़्यादा वोट मिलेगी और जो बिल्कुल एजुकेट नहीं है उनको सिंगल वोट मिलेगी, ये मानते थे। टॉकविल के टिरनी ऑफ मेजोरिटी के आइडिया से ये काफ़ी इंस्पायर थे और ये चाहते थे कि अगर मेजोरिटी हम डेमोक्रेसी में जिताते हैं तो हमें उनकी पावर्स पर किसी तरह की लिमिट लगानी चाहिए, क्योंकि मेजोरिटी जो है अपनी मनमर्जी कर सकती है। अब आपके लिए ये क्वेश्चन है कि J.S. Mill को रिलेक्टेंट डेमोक्रेट किस ऑथर ने कहा था, ये कमेंट करके बताइए। इनके मेन works आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं Karl Marx की। Karl Marx एक ऐसे इंपॉर्टेंट फिगर है जो सोशलिज्म और कम्युनिज्म का आइडिया डेवलप करते हैं। डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म का आइडिया इनका बहुत फेमस है, जो इन्होंने Hegel से ही अडॉप्ट किया था। लेकिन इन्होंने इसमें एक चेंज कर दिया। इन्होंने क्या चेंज किया? इन्होंने ये कहा कि किसी भी तरह समाज में कोई सोशल चेंज आता है तो आइडिया उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, रैदर वो मटीरियल होता है। तो हिस्ट्री में अब तक जितने भी चेंजेस आए वो इसलिए आए क्योंकि मटीरियल चेंज आया, मैटर में चेंज आया इसलिए चेंज आया, आइडिया में चेंज आने की वजह से किसी तरह का चेंज नहीं आता, ये Karl Marx मानते थे। ये तीन डायलेक्टिक्स के लॉ मानते थे, जिसमें सबसे पहले आता है कि जब आप क्वांटिटी को चेंज कर देते हो क्वालिटी में, तो ये पहला मैटर में चेंज आता है, जैसे कि वाटर को आइस में चेंज कर देना। और दूसरा है यूनिटी ऑफ ऑपोजिशन, जिसको मैं इजी एग्जांपल से अगर बताऊं कि दो क्लासेस में अगर कॉन्ट्राडिक्शन है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो ख़त्म ही हो जाती है, वो फिर भी साथ साथ जो है साइमल्टेनियसली सोसाइटी में एग्जिस्ट करती रहती है। निगेशन ऑफ निगेशन का मतलब है जब मैटर में कुछ ऐसा चेंज आता है कि अपना पुराना रूप ही खत्म कर देता है, जैसे कि सीड जो है कन्वर्ट होकर प्लांट बन जाता है और फिर बाद में वो पेड़ बन जाता है, तो ये निगेशन ऑफ निगेशन है। अगर Karl Marx के कैपिटलिज्म की बात करें तो आपको आइडिया उनका पता है कि कैपिटलिज्म जो है वो प्रॉफिट के बेसिस पे चलता है, वर्कर को काफ़ी लेस वेज देता है, जो कैपिटलिस्ट क्लास के पास सरप्लस आती है वो वर्कर के साथ शेयर नहीं करता है। सो इस तरह से Karl Marx मानते हैं वो वर्कर के साथ एक्सप्लॉयटेशन कर रहा है और इसी एक्सप्लॉयटेशन की वजह से कैपिटलिज्म जो है अपनी कब्र खुद खोद रहा है, यानी कैपिटलिज्म में ही एक ऐसे सीड है जो खुद को डिस्ट्रॉय कर लेंगे जब कैपिटलिज्म बहुत पीक पे आएगा। और इसके साथ Karl Marx कहते हैं कि एक टाइम ऐसा आएगा जब वर्कर को ये रियलाइज होगा कि उन्हें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। जब उन्हें ये रियलाइज होगा कि उन्हें एक्सप्लॉइट कर लिया जा रहा है तो उनमें क्लास कॉन्शियसनेस आएगी। तो जब क्लास कॉन्शियसनेस आएगी वो कैपिटलिस्ट के अगेंस्ट रेवोल्यूशन छेड़ देंगे और वो कैपिटलिज्म को ख़त्म कर देंगे। तो उसकी जगह वो पहले टेम्परेरी टाइम के लिए सोशलिज्म को लेकर आएंगे और then फिर वो कम्युनिज्म को लेकर आएंगे। अब हम बात करते हैं एलियनेशन के कंसेप्ट की। एलियनेशन में Karl Marx ये कहते हैं कि जब आप अपने वर्क को अच्छी तरह से एंजॉय नहीं कर पाते हो, आप उससे आपको कंटेंटमेंट या सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती है, तो उसे एलियनेशन कहते हैं। तो तीन तरह के एलियनेशन की मेन ये बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं alienation from the process of production. इसका मतलब है जो फैक्ट्री में किसी चीज़ को, किसी प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने का जो प्रोसेस चल रहा है, सबसे पहले वर्कर को उससे ही एलियनेशन हो जाती है, क्योंकि वो बार बार रिपीटेटिवली एक ही काम करता जा रहा है। तो इसीलिए Karl Marx कहते हैं वर्कर एक फैक्ट्री में क्या है, worker is just a cog in the wheel. Second है alienation from the product of his labour. इसका मतलब है कि वर्कर कुछ प्रोड्यूस कर रहा है, कोई प्रोडक्ट को बना रहा है, उससे एलियनेट हो जाता है, क्योंकि वो कर क्या रहा है, वो स्क्रू को टाइट कर रहा है, वो बार बार ये काम कर रहा है, उसको उसमें कोई मज़ा नहीं आ रहा क्योंकि उसमें कोई प्रोडक्ट फॉर्म नहीं हो रहा। प्रोडक्ट कब फॉर्म होता है? जब कितने सारे वर्कर अलग अलग तरह के काम करते हैं और फाइनली प्रोडक्ट, फॉर एग्जांपल अगर कोई कार फैक्ट्री है वो कार बनती है तो वो प्रोडक्ट बनता है, उसको वो दिखाई नहीं देता, इसलिए उसको अपनी लेबर से भी जो है एलियनेशन हो जाती है। तो अब मार्क्स कहते हैं क्योंकि वो अपने काम को भी पसंद नहीं कर पा रहा, एंजॉय नहीं कर पा रहा, प्रोडक्शन के प्रोसेस को भी अच्छे तरह से सेटिस्फाइड नहीं है, तो इसलिए उसको जो है दूसरे वर्कर के साथ, सोसाइटी के साथ भी वो एलियनेट फील करने लगता है। तो तीन तरह की ये एलियनेशन की बात करते हैं। कहीं जगह पर चौथी एलियनेशन की भी बात की गई है, जैसे कि एलियनेशन ऑफ सेल्फ, जब वो खुद से भी एलियनेट हो जाता है। क्या वो लेबर है, ईटिंग है, प्रोडक्शन है या फिर कोऑपरेशन है, आप कमेंट करके बताइए। तो Karl Marx के मेजर works आपकी स्क्रीन पर ये रहे, आप देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट थिंकर ग्रामशी की। ग्रामशी इटालियन कम्युनिस्ट पार्टी को फाउंड करते हैं और मुसोलिनी के टाइम पर इन्हें जो है जेल में डाल दिया जाता है। हेजेमनी का आइडिया ये डेवलप करते हैं, जो काफ़ी फेमस आइडिया है। हेजेमनी के आइडिया के थ्रू हमें ये ये बताते हैं कि मार्क्स की प्रेडिक्शन क्यों रॉन्ग रहती है, क्योंकि मार्क्स ने कहा था कि कैपिटलिज्म अपनी पीक में जहां पर होगा सबसे पहले वर्कर वहां रेवोल्यूशन करेंगे, लेकिन कैपिटलिज्म पीक यूरोप में था और रेवोल्यूशन सबसे पहले कहाँ आती है? रशिया में आती है। तो ऐसा क्यों होता है? ग्रामशी इसी सवाल का आंसर ढूंढते हैं और वो कहते हैं कि यूरोप में रेवोल्यूशन इसलिए नहीं आ सकी क्योंकि वहां पर हेजेमनी का आइडिया जो है वो चल रहा है। अब हेजेमनी का आइडिया क्या है? हेजेमनी का आइडिया ये है कि वहां की जो डोमिनेंट क्लास है, जो कैपिटलिस्ट क्लास है, वो पूरी तरह से सोसाइटी को कंट्रोल करती है। किस तरह से करती है? वो ये कंट्रोल करती है सिविल सोसाइटी के थ्रू, क्योंकि जो डोमिनेंट क्लास के आइडियाज़ है वो स्कूल के थ्रू, चर्च के थ्रू, मीडिया के थ्रू जो है प्रोपोगेट किए जाते हैं, जिसमें जो वहाँ के जो वर्कर हैं वो उसको वैसे ही अडॉप्ट कर लेते हैं। उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है ऐसी हेजेमनी से बाहर आना। तो ग्रामशी सजेस्ट करते हैं ऐसी हेजेमनी से बाहर कैसे आया जा सकता है। ऐसे हेजेमनी से बाहर आया जा सकता है काउंटर हेजेमनी से। और काउंटर हेजेमनी लेकर आने के लिए क्या करना होगा वर्कर को? दो लेवल स्ट्रेटजी को यूज करना होगा। सबसे पहले war of position. War of position में क्या है, जो सबल्टर्न सेक्शन के कुछ ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल है वो वर्कर के साथ मिलकर जो है रेवोल्यूशन लेकर आने की तैयारी करे, जिसमें वो वर्कर को अवेयर करेंगे, मोबिलाइज करेंगे। ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल का काम है ये करना। फिर सेकंड स्ट्रेटजी आती है वार ऑफ मैन्यूवर या वार ऑफ मूवमेंट जिसे कहते हैं। जब वार ऑफ पोजीशन वो जीत लेंगे फिर वो सेकंड स्ट्रेटजी को अडॉप्ट करेंगे, जिसमें रेवोल्यूशनरी क्लासेस जो है वो डायरेक्टली जाकर स्टेट और स्टेट के जो इंस्ट्रूमेंट है, जो गवर्नमेंट मशीनरी है, उसको डायरेक्टली जाकर कैप्चर करेंगे। ग्रामशी ने फासिज्म को एक्सप्लेन करने के लिए पैसिव रेवोल्यूशन का आइडिया भी डेवलप किया था। पैसिव रेवोल्यूशन में वो ये बताते हैं कि वहाँ के जो एलीट है वो रेवोल्यूशन लेकर आते हैं, ना कि जो लो क्लासेस हैं या हैव्स नोट की क्लासेस है वो रेवोल्यूशन नहीं लेकर आते हैं। तो फासिज्म से उन्होंने पैसिव रेवोल्यूशन का आइडिया डेवलप किया था। उनके जो मेजर works है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। प्रिजन नोटबुक का आपने ध्यान रखना है कि ये एक्चुअल में पब्लिश होती है 1947 पर, लेकिन ग्रामशी से लिखते हैं 1929 से लेकर 1935 के टाइम पर। तो ये आपने देखना है कि क्या पूछा गया है, पब्लिश डेट पूछी गई है या बुक कब लिखी गई है ये पूछा गया है, ये ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हैना आयरन की। हैना आयरन जो है वो जाने जाते हैं ज्यूइश अफेयर पर क्रिटिकल राइटिंग्स लिखने के लिए। टोटलिटेरियनिज्म का आइडिया उनका बहुत पॉपुलर है, जिसमें वो ये कहती है कि मॉडर्निटी और कैपिटलिज्म की वजह से टोटलिटेरियनिज्म आता है। और टोटलिटेरियन स्टेट अपने आप को मेंटेन कैसे रखती है, कैसे सर्वाइव करती है, वो वायलेंस के बेस पर सर्वाइव करती है, वो आइडियोलॉजी को यूज़ करके सर्वाइव करती है। और ट्वेंटी सेंचुरी के वो दो हॉरर की बात करते हैं, सबसे डरावनी चीज़ों की बात करते हैं, और वो है नाजिज्म और स्टैलिनिज्म। दो तरह के ह्यूमन एक्शन की वो बात करती हैं, एक होता है विटा एक्टिवा जो एक्चुअली ह्यूमन एक्शन लेते हैं, और दूसरा होता है विटा कंटेम्पलेटिवा जिसमें वो कंटेम्पलेशन की बात करते हैं, थिंकिंग की बात करते हैं। और हैना एरन मानती है कि जो एक्शन है वो थिंकिंग से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए वो Karl Marx को अप्रिशिएट करती है कि उन्होंने एक्शन को ज़्यादा प्राइमेसी दी थिंकिंग के लेवल पर, और Plato को क्रिटिसाइज करते हैं क्योंकि Plato के लिए थिंकिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, वो एक्शन को इतना इंपॉर्टेंट नहीं मानते थे। हैना एरन एक्शन की बात करते हुए हरारकी बताती हैं और कहते हैं यानी सबसे लो लेवल पर लेबर आती है, फिर वर्क आता है और फिर एक्शन आता है। नेक्स्ट उनके पावर की आइडिया की बात करें तो वो कहते हैं पावर का मतलब ना फोर्स है, ना स्ट्रेंथ है, ना वायलेंस है। पावर जो है पब्लिक स्फेयर पर बिलोंग करती है, और पावर कब आती है? जब लोग मिलते हैं, ठीक है, साथ में आते हैं, तब वो उस पावर को एक्सपीरियंस करते हैं। जैसे ही वो प्राइवेट स्फेयर में चले जाते हैं वो अपनी ये पावर को गवा बैठते हैं। तो पावर हमेशा पब्लिक स्फेयर में जब लोग इकट्ठे होते हैं तभी एक्सपीरियंस की जाती है, ये मानते हैं। उनके मेजर works जो हैं वो आप देख सकते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं फ्रांस फानो की। फ्रांस फानो कुछ ऐसे थिंकर थे जो डीकोलोनियलाइजेशन स्ट्रगल को सपोर्ट करते थे, अल्जीरिया वार ऑफ इंडिपेंडेंस को सपोर्ट करते थे, अल्जीरियन नेशनल लिबरेशन फ्रंट जो पार्टी थी उसके मेंबर भी रहे थे। तो ये ब्लैकनेस की प्रॉब्लम की बात करते हैं। तो ये कहते हैं कि जो ब्लैक लोग हैं उनको वाइट लोग कैसे जो है एनकरेज करते हैं कि वो भी वाइट बने, वो वाइट की सुपीरियॉरिटी उन्हें दिखाते हैं और उनमें अर्ज बढ़ते हैं कि ब्लैक जो है वो इन्फीरियर है उनसे, और ब्लैक सोसाइटी में या ब्लैक लोगों में ये भावना भरते हैं कि वो भी वाइट की तरह बनेंगे तो शायद उन्हें जो है वो उनके जैसी सुपीरियॉरिटी मिल सकती है, इक्वालिटी मिल सकती है। लेकिन फानो कहते हैं कि इसमें जो है ब्लैक लोगों को कई सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है जब वो ऐसा नहीं कर पाते, वो पूरी तरह से वाइट नहीं बन पाते। वाइट नहीं बन पाने का मतलब है कि वो वाइट कल्चर को, जो उनकी सिविलाइजेशन है, जो उनकी लैंग्वेज है, जो उनके बोलने, रहने, खाने पीने का तरीका है, उसको अच्छी तरह से फॉलो नहीं कर पाते। अब बात करते हैं फैनो के कॉलोनियलिज्म की आइडिया की। फानो मानते हैं कि कॉलोनियल वर्ल्ड दो लोगों में डिवाइड होता है, एक होते हैं कॉलोनिस्ट जो राज करते हैं और एक होते हैं कॉलोनाइज जिन पर रूल किया जाता है। ये दो लोग इसलिए डिवाइड किए जाते हैं, दो भागों में इसलिए बांटा जाता है ताकि जो रूल कर रहा है, जो कॉलोनिस्ट है, वो अपनी सुपीरियॉरिटी को इस्टेब्लिश कर सके। फानो मानते हैं कि कॉलोनियलिज्म को इस्टेब्लिश और मेंटेन वायलेंस के द्वारा किया गया था और इसको खत्म भी करने का एक ही तरीका है, वो है वायलेंस। इनके जो मेजर works है वो आप देख सकते हैं, जिनमें से Wretched of the Earth, Black Skin and White Mask important work है। अब हम बात करते हैं माओ ज़ेडोंग की। Communist Party of China found की जाती है 1921 में और माओ भी उसके फाउंडिंग मेंबर थे।
तो इन्होंने peoples of republic of China यानी चाइनीज़ रेवोल्यूशन को लेकर आने के लिए माओ का जो है वो काफ़ी रोल माना जाता है। मार्क्स के कम्युनिज्म के आइडिया को ये मॉडिफाई करते हैं और ये नहीं मानते कि चाइना में वर्कर जो है वो रेवोल्यूशन लेकर आएंगे, ये किसानों पर ज़्यादा निर्भर है, ये पिजन मानते हैं रेवोल्यूशन लेकर आ सकते हैं। इनका एक फेमस कोट है और ये कहते हैं कि political work is the life blood of all economic work. इसका मतलब है कि जो भी राजनीतिक काम होते हैं वो हमेशा इकोनॉमिक वर्क से ही निकल कर आते हैं। सो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ मार्क्स की तरह माओ भी बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं। अगर इनकी इंपॉर्टेंट पॉलिसीज़ की बात करें तो उसमें long march, hundred flowers campaign, the great leap forward और कल्चरल रेवोल्यूशन जैसी आ जाती है। ग्रेट लीप फॉरवर्ड और कल्चरल रेवोल्यूशन इनकी मोस्ट कंट्रोवर्शियल पॉलिसीज़ रही है। ग्रेट लीप फॉरवर्ड में कुछ एग्रीकल्चरल चेंज करते हैं जिसमें जो है काफ़ी लोगों को एग्रीकल्चरल हार्डशिप देखनी पड़ती है और उससे वजह से कई लोगों की मौत हो जाती है। और कल्चर रेवोल्यूशन में अपने क्रिटिक्स को ही ये मारना शुरू कर देते हैं, ऐसा इन पर ब्लेम किया जाता है। इनके जो मेजर works है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं जॉन रॉल्स की। John Rawls egalitarian liberal tradition से काफ़ी इंस्पायर होते हैं, मतलब एक ऐसे ट्रेडिशन से जो इक्वालिटी की बात करता है, ठीक है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज की बात करता है। और ये मानते हैं कि सोसाइटी जो है एक ऐसा कोऑपरेटिव वेंचर है जिसमें सबका फायदा होता है, म्यूचुअल एडवांटेज होता है। तो ये सोसाइटी को इस तरह से देखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया है इनका जस्टिस का। ये सबसे पहले ये पॉइंट करते हैं कि एक गुड सोसाइटी में नंबर ऑफ वर्च्यूज जरूरी है, कुछ वर्च्यूज जो है वो बहुत ज़रूरी है और जस्टिस उस गुड सोसाइटी की सबसे पहली वर्च्यू है। ये मानते हैं कि जस्टिस का जो आइडिया है वो इंडिविजुअल से निकल कर आता है और रॉल्स जो है वो इंडिविजुअल की लिबर्टी के साथ कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो ये सबसे पहले कहते हैं सोसाइटी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है डिस्ट्रीब्यूशन की। किस तरह की डिस्ट्रीब्यूशन की प्रॉब्लम है? ये कहते हैं प्राइमरी गुड्स को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, ये जस्टिस के आइडिया की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। सो प्राइमरी गुड का इनका मतलब क्या है? प्राइमरी गुड्स का मतलब है rights and liberties, power and opportunities, income and wealth. ये जो गुड्स हैं इनको कैसे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाए सोसाइटी में, इसकी वो बात कर रहे हैं। तो इसी के लिए वो कहते हैं कि जो मैं अपनी जस्टिस के आइडिया की बात करता हूँ, मेरा जस्टिस का आइडिया जो है वो प्योर प्रोसीजरल जस्टिस आइडिया है। अब इसका मतलब क्या है? जॉन रॉल्स कहते हैं देखो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज की अगर प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, जस्टिस के कुछ ऐसे यूनैनिमसली प्रिंसिपल निकालने होंगे, मतलब जस्टिस के कुछ परफेक्ट प्रिंसिपल्स निकालने होंगे। अगर हमने उसको फाइंड आउट कर लिया तो हम उस प्रिंसिपल के चलते हुए सोसाइटी में अगर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे कुछ भी प्राइमरी रिसोर्सेज को, वो हमेशा ही जस्ट होंगे, उसमें हमेशा ही इंसाफ होगा, वो गलत नहीं कहलाए जा सकते। तो इसी चीज़ के लिए वो अपना ओरिजिनल पोजीशन या वेल ऑफ इग्नोरेंस जैसे मेथड्स को निकालते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि अगर हम कुछ आदमियों को कुछ ऐसी सिचुएशन में रखते हैं जहाँ पर उन्हें अपने सेक्स के बारे में नहीं पता, अपनी क्लास के बारे में नहीं पता, सोसाइटी में पोजीशन क्या है ये नहीं पता, अमीर या गरीब है ये कुछ भी नहीं पता, जब ऐसी सिचुएशन में वो जब जस्टिस के प्रिंसिपल के बारे में सोचेंगे तो वो प्रिंसिपल हमेशा ही ठीक निकल कर आएंगे। वो इस चीज़ की बात करते हैं। तो ऐसे मेथड से जॉन रॉल्स जो है वो जस्टिस के तीन।